पांच फरवरी बनाने से आगे बढ़ती है चाहिए हमारे हमारी पाप अफवाज फुर्बानियां दे रही है पूरी कौम अपने कश्मीरी भाईयों के साथ खड़ी है अब हकुमत वक्त की जिम्यदारी बनती है के वो इस इशू को उठाने के लिए यूनाइटिड नेशन या हमारे जो मुस्लिम मुमालिक है उनके साथ इस मसले को आगे बढ़ाए एक प्रिशर बिल्ट अपने क्योंकि अब जिस तरह से लोगों के अंदर जोश नजर आ रहा है ऐसा ना हो कि ये वक्त हम गवा लिए ये वक्त हाथ से ने कर जाए दुनिया में तहरीकें हमारे सामने हैं और वो तहरीकें भी सामने हैं जिनोंने अपने गोल अचीव किये जो चाहते थे उन्होंने वो पाया अफसोस से कहना पड़ता है कि हम पाकिस्तानी एज़ा कौम तो साथ खड़े हैं इस कौस पे मगर जहां तक मुस्लिम उम्मा का तालुख है मुझे ऐसा कोई मुल्क नजर नहीं आता जो कश्मीरी भाईयों की आवास में आवास मिलाएं सिर्फ स्टेटमेंट्स देने से अब मसला हल नहीं होगा हमें जिस तरह से कश्मीरी भाईयों के साथ जल्म बर्पा हो रहा है जिस तरह से हमारे हमारी माएं पहने बच्चों के साथ जातिया हो रही है वो अब बरदाश से बाहर दो चुकी है तो मैं आप सब का शुक्रिया भी अदा करूंगा कि आप इस एक प्रोग्राम में क्योंके केमसी ने मुनकित किया आप तश्रीफ लाई और एक बात और स्टेज पे सामने आई कि प्रेशर बिल्ड़ अप करने के लिए अगर हम अपना विर्दार अदा करें एस एंडिविजन तो वो भी आज के दुनिया में कोई ना कोई नताइच हासिल कर सकता सोशल मीडिया एक बड़ा हत्यार मले चुक्ता है हर शक्स से रिक्वेश्ट करूंगा जितने भी यहां मुक्तलिफ जमातों से ताल्योग रखने वाले हमारे दोस्त बैठे हैं एलेक्टिड नुमाएं के वो अपने जो भी सिस्टम है उनका जमातों का उसमें ये पॉइंट उनको समझाएं जो सुशल मीडिया में मुक्तलिफीश्ट को आगे लेके आते हैं के कश्मीरी भाईयों के साथ देने के लिए आप एक प्रेशर बिल्डब करेंगें साहिए इंतजार करें दुनिया के उनाइटिट नेशन के नाम पे मेसेज़िस डालें जब करोडों मेसेज़िस सोशल मीडिया के थूरू सामने आएंगे तो मैं समझता हूँ कि उसका नतीज़ा जरूर निकलेगा हम पाक फौच को उसकी गुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं जिस तरह इस रीजिन के सामने हमारे सामने जो चैलेंजिस हैं उन से मकाबला कर रही है पाक फौच गुर्बानिया दे रही है हमारे बॉर्डर्स पे हमारे शहरी हिंदुस्तान की गुलाबारी फाइलिंग से आप हर हकते देखते होगे अखबार में तस्वीर चपी भी हो थी के दो फौजी शहीर हो गए पांच शहरी शहीर हो गए तो ये कब तक पाकिस्तानी कौँम पर दाश करें है हकुमत वख्त की जमेदारी बनती है कि सफ़ पॉलिसी मुरत्ब करें अपने दोस्तों के साथ इस हवाले से मीटिंग्स करें एक बहुत बड़ी ताकट बनती है अगर सारे मुस्लिम मुमालिक इखटे हो जाएं किसी एक कौश को ये कोशिश मैं समझता हूं करनी चाहिए कि मुस्लिम मुमा को सारी चीज़ें चौड़के कश्मीर कौश के इखटा किया जाए और जो इस कौश पे नहीं साथ देता तो उसको उस मुन की पॉलिसी या उस मुन को फिर अवाँ के सामने लाया जाए कि उसकी पॉलिसी उसकी सोच कश्मीर इशू पर क्या है हम क्लेर होना चाहते हैं कि मुस्लिम उम्मा क्या उपेनियन रखती है खुल के बयान भी नहीं देते खुल के इस पर बाद भी नहीं करते तो हमें as a calm हम चाहते हैं कि क्लेरिटी आनी चाहिए ताकि जदो जहद जब शूरू हो तो हम किसी की तरफ फिर देखे ना किसी का इंतजार ना करें मैं समझता हूँ आज कराची के लोगों ने थावित किया है कि हम अपने कश्मीर भाईयों ने साथ खड़े हैं हम उनकी जदो जहद में सिंसेर्टी के साथ उनके साथ खड़े हैं और फिर से ये कहूंगा हकुमत वक्त से कि अब पांच तारीफ मनाने से आगे निकला जाए आप सब का बहुत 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 शुज़े हैं